साल बदलने को है और 2022 में शनि की क्या दिशा और दशा रहेगी, किस राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, हमारे साथ पंडित अमर डिब्बा वाला है, क्योंकि विशेष रूप से शनि एक ऐसा ग्रह है जो किसी की दशा और दिशा बदलने के लिए काफ़ी है। यदि वो प्रसन्न हो जाए तो शनि देवता निहाल कर सकते हैं और यदि उनकी कुदृष्टि पड़ जाए तो बेड़ा गर्क भी हो सकता है। पंडित जी, कैसा रहेगा ये साल 2022?
देखिए, सबसे मुख्य बात तो यह है कि वर्ष 2022 में शनि अपनी राशि मकर को छोड़कर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। प्रवेश करने की यह तारीख 29 अप्रैल 2022 की होगी। आमतौर पर शनि एक राशि में ढाई वर्ष करीब परिभ्रमण करते हैं। चूँकि अभी वर्तमान में परिभ्रमण का जो समय है वह मकर राशि पर गोचरस्थ है। ऐसी मान्यता है कि चार माह का इनका कालखंड और अभी रहेगा। चार माह में शनि के प्रभाव प्राकृतिक तौर पर, व्यावहारिक तौर पर, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक परिवर्तन के तौर पर दिखाई देंगे। यह भी कहा जा सकता है कि शनि के राशि बदलने से इनके प्रभाव जातक ज्योतिष में किस किस प्रकार पड़ेंगे, इसके अलग अलग प्रभाव माने जाएँगे। चूँकि शनि का राशि परिवर्तन मकर राशि को छोड़कर के कुंभ राशि में प्रवेश होगा। कुंभ राशि में प्रवेश होने के साथ ही मीन राशि वालों को शनि की साढ़े साती का पहला ढैया लगेगा। वहीं धनु राशि वालों को शनि की साढ़े साती का अंतिम ढैया उतर जाएगा। अर्थात ये कहा जा सकता है कि धनु राशि वालों की शनि की साढ़े साती समाप्त होगी, साथ ही मकर राशि वाले जातकों को शनि की साढ़े साती का अंतिम ढैया होगा। किंतु एक बात समझने वाली यह भी है कि 29 अप्रैल 2022 को शनि का राशि परिवर्तन तीन महीनों के लिए विशेष तौर पर होगा। अर्थात ये कहा जा सकता है कि 29 अप्रैल से होने वाला परिवर्तन 12 जुलाई 2022 तक रहेगा। चौहत्तर दिन के अपने कालखंड या परिभ्रमण की अवस्था में शनि की अपनी एक व्यवस्था होगी। ऐसा कह सकते हैं कि ढाई महीने के बाद शनि वक्री होंगे और वापस मकर राशि में प्रवेश करेंगे। तो मकर राशि का यह प्रवेश काल कुछ समय का रहेगा। आमतौर पर ऐसा कहा जा सकता है कि 145 दिन का शनि का अपना कालखंड होता है, जिसमें वक्री गति और मार्गी गति का अनुसरण किया जाता है।
पंडित जी, खास तौर पर अभी ओमिक्रॉन बीमारी चल रही है, तो क्या प्रभाव पड़ेगा और किस तरीके से इस बीमारी का या तो प्रकोप बढ़ेगा या कम होगा, 2022 में क्या होने वाला है?
बिल्कुल ठीक प्रश्न किया है। यदि हम शनि की गणना की बात करें तो जितने भी रहस्यों के संदर्भ का चिंतन होता है, गुप्त बीमारियों का जो चिंतन होता है, संक्रमण से संबंधित बीमारियों का जो चिंतन होता है, वो शनि के राशि परिवर्तन और शनि के गोचर से संबंधित माना गया है। ऐसी मान्यता है कि जब मकर राशि में शनि होते तो संक्रमण की स्थिति बनती है। अभी हम बात करेंगे ओमिक्रॉन के संबंध में या ओमिक्रॉन से जुड़े जीनोम सीक्वेंसिंग के रहस्य को उद्घाटित करने के संबंध में डॉक्टरों की अपनी पैनल का अपना राय है। किंतु भारतीय ज्योतिष शास्त्र की हम बात करेंगे तो यहाँ पर भी चार महीने हमको काफ़ी सावधानी रखने वाला है। यह बात अलग है कि ओमिक्रॉन डिसीज से कितने लोग जाएंगे या नहीं जाएंगे, लेकिन यह बात सही है कि संक्रमण से बचने के लिए सावधानी नितांत आवश्यक होगी।
पंडित जी, कौन सा महीना ठीक रहेगा और किस राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला आने वाले समय में?
देखिए, महीने की हम बात करेंगे तो अभी तो 12 महीने का क्रम चलेगा, चूँकि दो 22 जनवरी से लेकर दिसंबर तक का कालखंड है, वो इस कालखंड में शनि महाराज दो बार वक्री होंगे और दो बार मार्गी होंगे। कुछ स्थिति में गति संचार के नियम का भी पालन किया जाएगा। यदि हम गणना की बात करें शनि महाराज की कि कौन सा महीना ज़्यादा श्रेष्ठ होगा, तो सितंबर से नवंबर के बीच का समय अपने अनुकूलता को प्राप्त होगा। ऐसी भी मान्यता है कि जब शनि अपनी मार्गीय अवस्था को वक्री करके वक्री करके मार्गीय अवस्था में आते हैं तो रुके कार्य में प्रगति होती है। साथ ही जनवरी के माह में संभालने वाला और सावधानी रखने वाला समय इसलिए आवश्यक है क्योंकि ये संक्रमण की आरंभ रूपरेखा को तय करता है।
पंडित जी, ये जो साल 2022 है, कुल मिलाकर शनि की क्या स्थिति रहेगी इसमें, और आमतौर पर जो आम लोग हैं उनको शनि देवता को प्रसन्न करने के लिए क्या करना चाहिए?
बहुत सुंदर। देखिए, शनि महाराज का जो रहेगा मकर और कुंभ दोनों ही राशि शनि के स्वामित्व वाली राशियां आती है। कुंभ राशि में शनि का परिभ्रमण भी अच्छा माना जाता है। ऐसा कहा जा सकता है कि पूरे वर्ष भर में शनि का अपना एक विशेष कालखंड होता है। शनि अपनी कृपा भी बरसाएंगे, शनि ईमानदारी और न्याय से जुड़े लोगों को लाभ भी दिलवाएंगे। जिन लोगों की शनि की साढ़े साती का अंतिम ढैया है उनके कार्य में प्रगति होगी, रुके धन की प्राप्ति होगी। और शनि को अनुकूल बनाने के लिए महाकाल शनि मृत्युंजय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, शनि स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, पिपलाद कृत शनि स्तोत्र का पाठ किया जा सकता है। साथ ही शनि के बीज मंत्र जैसे हमने पहले कहा था, ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनि नमः, ओम खाम खिम खुम सह मंदय स्वाहा, ओम शम शनिश्चराय नमः। इस प्रकार के मंत्रों का जप करने से शनि की अनुकूलता होगी। यदि शनि का व्यापारी दोष पत्रिका में बन रहा हो या महादशा चल रही हो, शनि का मार्केश बन रहा हो, तो पीपल के वृक्ष की जड़ में जल, कच्चा दूध जल चढ़ा लाएं, काली तिल्ली चढ़ाएं, सरसों के तेल का दीपक लगाएं। यहाँ पर पिपलाद कृत शनि स्तोत्र का पाठ करें। यह करने से भी शनि महाराज की कृपा प्राप्त होगी।
सबसे ज़्यादा ध्यान रखने की किन राशि जो के जातक हैं उनको सबसे ज़्यादा ध्यान किन को रखना चाहिए?
देखिए, मूल रूप से हम बात करेंगे तो मकर राशि और कुंभ राशि वाले जातकों को शनि की साढ़े साती का क्रम चालू होगा। इस दृष्टि से हम बात करेंगे तो यहाँ पर मीन राशि वाले जातकों के लिए विशेष सावधानी वाला टाइम पीरियड है। यह स्वास्थ्य से संबंधित, वाहन से संबंधित और कानून से संबंधित सावधानी रखने का खास समय रहेगा, इस पर ध्यान देना आवश्यक है।
निश्चित रूप से यदि शनि देवता की आराधना की जाए तो इसका फल व्यापक पैमाने पर मिलता है, यही पंडित जी ने बताया है। और आने वाला समय 2022 कैसा होगा यह स्पष्ट रूप से आपके सामने आ चुका है। कैमरा पर्सन संदीप के साथ Vikram Singh Jat, ABP news, Ujjain.
ABP news आपको रखे आगे।